हेलो स्टुडेंट्स अपना गुर्कुल यूट्यूब चैनल पर फिर से आपको स्वागत है डियर स्टुडेंट्स मेरा नाम है लोकेंदे सिंग राजावत और आज हम पढ़ने वाले हैं हमारे क्लास 8 नाहु देबेच के आरेस अगरवाल सॉलुशन्स में एक्सराइज 1D का क्यास्टन नमबर 6 और 7 तो चलिए सुरू करते हूं तो हमारा क्यास्टन नमबर 6 है find the value of 5 अपोन 8 पावर मैनस 1 – 4 अक्यूड 9 पावर मैनस 1 और –7 अपावर मैनस 1 और 1 अपोन 3 पावर मैनस 1 तो पहले तो यह कॉंसप्स समझते कि पावर जब नेगेटिव हो जाती है तो हम इसको कैसे तो करते हैं है तो देखो bon कुछ ऐसा बनाया हुआ है जैसे यहां पे bracket में A by B लिखावा है और इसके यहां M लिखावा है तो यह जो M है इसको तो power बोला जाता है यह exponent भी बोल सकते हो यह सारी चीजे हम लोग power and exponent वाले chapter में detail में पढ़ने वाले हैं अभी के लिए बस आप आप याद रख सकते हो कि यहां जो लिखावा है यह power है इसका मतलब क्या है कि A by B को हम कितने times multiply करेंगे M times multiply करेंगे जैसे मैं आप और example से अगर मैं समझाओं तो की power 5 रखावा है तो इसका मतलब क्या है 2 multiply 2 multiply 2 multiply 2 multiply 2 multiply 5 I hope आप लोगों को यह समझ में आगई होगी और यह जो bracket के अंदा लिखावा है इसको बोला जाता है base तो यहां इस concept को हमारा concept है power minus 1 तो minus 1 को हम solve लिकर सकते तो हमें क्या करना है इसको positive बनाना पड़ेगा तो positive बना के फिर solve करना असान है पावर फिर 1 हो जाएगी और 1 का मतलब इसकी power हमें क्या करना है केवल उसी number को लिख देना वही क्या हमारा result हो जाएगा तो देखो अगर a by b की power minus m दे रखी है m कुछ भी हो सकता 1 2 3 4 तो इसको हमें positive बनाना power को minus से क्या बनाना positive तो करते कैसे हैं इस base का क्या कर दो रेसी प्रोकल कर दो रेसी प्रोकल का मतलब numerator को denominator बना दो denominator को numerator बना दो और power को क्या बना दो positive बना दो तो जो हमारा result आएगा वो क्या होगा हमारा answer हो जाएगा जैसे मैं एक प्रोकल बताऊं कि कई पर 2 upon 5 है इसकी power minus 2 दे रखी है तो इसको हमें solve करना तो power minus 2 को हम solve निकार पारें तो हम इसको positive बना दें तो क्या होगा 5 upon 2 की power 2 हो गया अब power 2 का मतलब है कि यह दो बार multiply होगा तो 5 upon 2 multiply 5 upon 2 अब numerator को numerator से multiply कर देंगे denominator को denominator से multiply कर देंगे तो कितना होगा 5 5 जा 25 और 4 टू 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 जा 4 हो गया तो हमारा result क्या आ गया इस वाले question का 25 upon 4 I hope आप लोगों को यह समझ में आ गया होगा similar यहां भी हमें यही करने है तो यहां क्या होगा इसकी power positive बनाना है तो 8 upon 5 और power कितनी हो गई 1 minus का plus बन जाएगा और अब हमारे को power 1 लगाने की जरुवत नहीं होती तो हम direct क्या लिख सकते है 8 upon 5 I hope आप लोगों कोई चीज समझ में आ गयी होगी similar ऐसे ही इसको क्या लिख सकते है 9 upon minus 4 उसकी power 1 और power 1 लगाने की जरुवत नहीं होती है तो कितना हो गया 9 upon minus 4 I hope यह भी आपको समझ में आ गया होगा अब यहां देखो only minus 7 है तो हम पहले क्या कर लें इसके नीचे 1 लगा लें कोई भी फरक नहीं पड़ेगा तो minus 7 upon 1 बोल सकते हैं इसको अब power को positive बनाने के लिए क्या हो जाएगा 1 upon minus 7 की power 1 जिसको हम क्या लिख सकते है only 1 upon minus 7 I hope यह भी आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा यहां पर 1 upon minus 3 की power minus 1 है तो इसको minus 3 upon 1 की power 1 बोल सकते हैं और नीचे 1 लगाने की जरुवत नहीं है यहां भी 1 लिखने की जरुवत नहीं है तो direct हम क्या लिख सकते हैं minus 3 तो इसका answer क्या हो जाएगा minus 3 I hope यह आप लोगों को चारो के चारो अच्छे से समझ में आ गया होंगे अब हमारा 7th question है इसके साथ हमारा 6th question खतम हो गया आप 7th question करते हैं इसको भी आप अच्छे से note करें side में cloud point मतलब cloud type का ऐसे बना के यह note बगेर आप डाल के आप note कर सकते हो कभी भी जब जरुवत पड़े तो इसकी help से कोई भी question बनाया जा सकता है अब अगला question है कि verify the following left hand side में कुछ लिखावा है right hand side में कुछ लिखावा है verify करना है verify करने का मतलब क्या है left hand side को अलग solve करना है right hand side को अलग solve करना है और उसके बाद में दोनों साइड equal आनी चाहिए तो हम बोल देंगे कि यह क्या हो गया verify हो गया लेकिन इसको आगे solve करने से पहले हम यहां देखते है कि यहां पर कौन सी property actual में use हो रही है तो देखो हमने एक property पड़ी थी कि A को अगर multiply किया जाया B plus C से तो यह इससे भी multiply हो जाता है इससे भी multiply हो जाता है तो A multiply B बीच में plus है तो plus A multiply C हो जाएगा और इस property को बोला जाता था Distributive property I hope कि आप लोगों ने concept videos को देख लिया होगा अगर आपने अभी तक concept videos को नहीं देखा है तो आप playlist में जाएए नवदे बेच वाला जो section है वहाँ जाके पहले concept videos को देखे concept अगर एक बार आप लोगों को clear हो जाएगा तो फिर आप कोई भी question solve कर सकते हो तो देखे अब यहाँ क्या करना है मैं left hand side को solve करना है पहले तो मैं इता left hand side को solve कर रहा हूँ 6 और 13 का जब LC हम लोगे तो आएगा 78 आएगा अब 78 में 6 से divide करोगे 13 टाइम होगा 13 को 5 से multiply करोगे तो 65 आएगा बीच में plus है तो plus आएगा फिर 78 में 13 से divide करोगे तो 6 टाइम होगा 6 को 12 से multiply करोगे तो 72 आएगा अब bracket को पहले अब 8 कर लेते हैं हम लोग 3 upon 7 multiply देखो यहाँ पर 7 और 5 कितना होगे 2 और 5 7 होगया और 6 और 7 6 और 7 कितना होगया 13 होगया और divide by यहाँ कितना है 78 I hope आप लोगों को यह चीज अच्छे से समझ में आ रही होगे अब देखो हम आगे solve करते हैं इसको अगर कुछ numerator denominator आपस में divide हो रहे हैं तो उनको divide करके simplify कर लेते हैं otherwise यहीं पर छोड़ देंगे तो देखो 3 बंजा 3 3 टू जा 6 1 बचा और 3 6 जा 18 हो गया मतलब यह तो यहाँ divide हो गया कुछ और भी divide हो रहा है कि देखो 7 यहां हो रहा है क्या नहीं हो रहा 7 एक बार और देख लेते हैं कि भाई हमने कुछ गल्ती तो नहीं किये 5 और 2 7 6 और 7 13 सही है और यहाँ पर भी इसका 6 टाम डिवाइड होगा 12 सो मल्टिप्लाइब करेंगे 72 सही है बिल्कुल अब तो ऊपर तो क्या आगया 137 और नीचे क्या आएगा देखो 6 7 7 6 जा 42 का 2 आएगा केरी कितना आएगा 4 आएगा 7 2 जा 14 और 4 18 तो हमारा जो रिजल्ट आया वो कितना आगया 137 अपन 182 I hope यह चीज आप लगो को left hand side को कैसे solve किया यह अच्छे से समझ में आ गई होगी अब right hand side को solve करना है तो right hand side में 2 brackets है तो दोनों brackets को अलग-अलग solve कर लेते हैं पहले इन दोनों को multiply करते हैं तो देखो मैं यहाँ बता रहा हूँ 3 upon 7 multiply 5 upon 6 plus 3 upon 7 multiply 12 upon 13 तो देखो कुछ multiply divide होके कट रहा है तो देखो यह 3 upon 3, 3 upon 6 यहाँ कुछ भी cancel नहीं हो रहा है तो हम इसको ऐसे कैसे लिखेंगे तो देखो यहाँ क्या हो रहा है 5 upon 5 नीचे कितना हो गया 7 upon 14 plus यहाँ 12 upon 3 upon 36 divide by इसको इससे करेंगे तो 78 I hope यह आप लोगो को सोरी इसको इससे करेंगे तो 13 7 जा 91 I hope आप लोगो को यह अच्छे से समझ में आ गया होगा अब हमारे को क्या करना है इन दोनों का LCM लेना है तो आप लोग जब LCM लोगे तो आपको पता चलेगा किसका LCM कितना निकल के आएगा वो आएगा 182 आप लोग लेके देख ले ना अलग से हैं आपे साइड में कि 91 और 14 को लिखा दोनों में क्या हो रहा है 2 से इसमें डिवाइड हो रहा है इसमें नहीं हो रहा तो इसको ऐसे कैसे नोट कर लेंगे यहा 7 होगा इसमें 7 से डिवाइड करेंगे तो यहां कितना time होगा, 13 time, यहां पर one time, फिर यह 13 से divide होगा, one time, one time, 13, 7 जा कितना होता है, 91, और 91 को जब 2 से multiply करेंगे, तो आएगा 182, ठीके, अब इसके अंदर इससे divide करेंगे, तो कितना होगा, 18 में तो one time गया, कितना बचा, 4 बचा, 4 के आगे 2 लगाएंगे, तो 42 हो गय और 13 को 5 से multiply करेंगे, तो 65, जब इससे इसको divide करेंगे, 2 time होगा, और 2 को 60, 36 से multiply करेंगे, तो 72 आएगा, जब दोनों का sum करेंगे, तो 137 आएगा, नीचे 182 आएगा, तो देखो, लास्ट में हमारे को पता चल गया, कि लेफ्ट अंड साइड और राइट अंड साइड दोन पर इसके बागी के 2 या 3 questions हो रहे हैं, उनको भी हम देखते हैं, इसको आप अच्छे से note कर लीजिए, अब हम आगे के 3 questions को solve करते हैं, तो देखिए, second number का question है कि, यह यहाँ बीच में multiply है, ध्यान रगना, तो इसको कैसे solve करेंगे, तो सबसे पहले हैं, तो left hand side को solve कर लेते हैं, तो left hand side में break it सबसे पहले solve होगा, तो देखो, minus 15 upon 4 multiply, तो देखो, यह plus और minus क्या हो जाएगा, minus का 12 upon 5 बन गया, अब यहाँ पे क्या होगा, minus 15 upon 4, जब LCM लोगे नीचे, तो कितना हैगा, 7 और 5 का LCM 35 आएगा, इस 35 में 7 से divide करोगे, 5 time होगा, 5 को 3 से multiply करोगे, तो 15 आएगा, बीच में minus आएगा, इस 35 को 5 से divide करोगे, तो 7 time होगा, 7 को 12 से multiply करोगे, तो 84 आएगा, अब इसमें से इसको subtract करोगे, तो देखो, कितना आएगा, यह तो minus 15 upon 4, जब से कैसे चल रहे है, यहाँ पे इसमें से इसको minus करोगे, तो पहले देखो, 14 minus 5 करेंगे, तो 9 आएगा, फिर 7 minus 1 करेंगे, तो 6 यह नहीं, minus 69 upon 35, I hope आप यह उपर नीचे divide हो रहा है, तो हम उसको भी कर लेते हैं, तो यहाँ देखो, यह 5 से 3 time divide हो रहा है, 5 से 7 time divide हो गया, क्या और कुछ भी हो रहा है क्या, यह 7 इससे नहीं होता है, 7 की table में 69 नहीं आता है, 4 की table में भी नहीं आता है, तो मतलब यह यहीं छोड़ना पड़ेगा तो देखो, यह क्या था, माइनस का 3 और यह था माइनस का 69, तब multiply करेंगे तो plus का बन जाएगा, और कितना बनेगा, 9 3 जा 27 का 7 आएगा, केरी कितना आएगा, 2 आएगा, और 6 3 जा 18 और 2, 20 और नीचे कितना आएगा, 28, I hope आप लोगों को यह चीज अच्छे से समझ में आ ग 27, plus minus 15 upon 4, multiply minus 12 upon 5, इसको पहले ऐसे कैसे लिख दिया है मैंने, अब देखो आगे जो भी divide वगेरा हो रहा है तो उनको करके देखते, 4 बन जा 4, 4 3 जा 12, 5 बन जा 5, 5 3 जा 15, उपर minus 3 और minus 3 बच गया, यहनि minus plus का 9 आजाएगा इसका result हो, फिर बीच में plus है तो plus, यहाँ देखो को कुछ divide हो रहा है कि 7, 15 से भी नहीं होता, 3 से भी नहीं होता, 4, 15 और 3 दोनों से नहीं हो रहा है, तो हम क्या करेंगे, simply multiply कर देंगे, तो minus 15 को इससे करेंगे, minus 45 आएगा, और यहाँ नीचे करोगे 28 आएगा, नीचे क्या ले ले लेता हम, LCM ले ले लेता है, तो 1 आजाए इस 28 को 1 से डिवाइट करोगे, तो 28 टाइम होगा, अब 28 को 9 से multiply करना है, तो अगर 10 से multiply करते हैं, तो 280 आएगा, हमें 9 टाइम करना है, यानि कि 280 में से 28 को सब्रेक्ट कर दो, ठीक है, यह आप लोगों कि याद रख सकते हो, जब इभी 9 टाइम करना है, तो 10 टाइम हमें पत सब्रेक्ट कर दो, तो 252 हो जाएगा, तो यहां कितना आ जाएगा, 252, I hope आप समझ पा रहे होंगे, जब इसमें से इसको सब्रेक्ट करेंगे, तो यह आएगा, 207 और नीचे कितना है, 28, तो देखो, आप यहां देख पा रहे होंगे, कि left hand side का result निकल के आया था, वही क्य क्या है, देखो, यहां जो यह multiply, right side, left side में given था, इस वार क्या दे दिया, right side में लिखके दे दिया, तो यह इससे multiply होगा, और यह इससे भी multiply होगा, उसके बाद में यहां यहां ऐसा बन जागा, distributed property के थ्रू, अब हमें क्या करना है, ब्रेक्ट को solve करना है, तो देखो, 3 और 12 का LCM कितना होगा, मैं दोनों को एक साथ solve करना हूँ, जहां रखना, left hand side और right hand side, दोनों को एक साथ solve करना हूँ, और last में देखते हैं कि दोनों बराबर आपें के बीच में, मैं separation कर देता हूँ, उसका तो देखो, यहां पे LCM कितना हैगा, 12 आएगा, यहां क्या होगा, पह divided by 339, बीच में plus है तो plus आएगा, तो यहां पे कुछ divide हो रहा है क्या, कुछ भी नहीं हो रहा है, क्योंकि 6 उपर किसी से भी नहीं होता, 12 भी उपर किसी से भी divide नहीं हो रहा, तो क्या करना है, simple multiply करना है, तो यह क्या होगा, देखो, minus 13 को 5 से करेंगे, minus 65 आएगा, और बीच में plus है तो plus आएगा, अब देखो, यहां पे plus minus क्या हो जाएगा, minus, यह दोनों क्या है, plus minus यह क्या हो जाएगा, negative बन जाएगा, 12 में 12 से divide करोगे, one time होगा, one को 13 से multiply करोगे, तो 13 होगा, इधान रखना है, plus और minus multiply क्या हो गया, minus, जब इन दोनों को एक साथ लाओगे minus 37 upon 12, I hope यह अच्छे से समझ में आगया होगा, अब 9 और 72 का LCM लेंगे, तो 72 आएगा, इस 72 में क्या करना है, 9 से divide करना है, तो 8 time होगा, और 8 को जब 20 से multiply करेंगे, तो minus का 160 आएगा, बीच में plus है, यह plus का है, यह minus का है, इसलिए किसका आएगा, minus का आएगा, 72 में, इस 72 से divide करेंगे, 1 time होगा, 1 को 65 से multiply करेंगे, तो 65 आजाएगा, जब दोनों को 8 करोगे, उपर तो देखो, यह आजाएगा, minus 225 और नीचे कितना होगा, 72, I hope आप लोगो कोई अच्छे से समझ में आगया होगा, अब हमारे को इसको आगे सोल करना है, तो देखो, किससे से divide हो रहा multiply किया, minus 2339, हाँ, सही है यह तो, फिर यहाँ क्या होगा, इसको इससे multiply करना था, इसको इससे करना था, question में कुछ गलती नहीं होनी चाहिए, देखो, इसको इससे divide करेंगे, तो कितना आएगा, 8 time होगा, 8 को minus 20 से multiply करेंगे, तो क्या आएगा, minus 160 आएगा, बिल्कुल सही है यह भी, कुछ गलत तो नहीं लिखाया ना, एक बार देख लीजिए, 12 को 6 से multiply करेंगे, 72 होगा, इसको इससे करेंगे, 65 आएगा, फिर दोनों का LC हम ल minus 160 आएगा, सही है यह भी, यहाँ कुछ साइन वगरा की तो गलती नहीं ही है न, यहाँ देखो, क्या हो सकता है, यहाँ गलत कर दिया हो कुछ, 4 time होगा, देखो, यहाँ एक गलती होगी, छोटी सी, देखो, यहाँ पर 12 को हमने 3 से divide किया, तो कितने time होगा, 4 time, और 4 को जब किसे multiply करोगे, 8 से multiply करोगे, तो कितना आएगा, 32, जब इन दोनों को एक साथ 8 करोगे, तो कितना आएगा, minus का 45, ठीक है, और यह फिर से आगे solve हो जाएगा, कितना, देखो, यह 3 से divide हो रहा है, 15 time, यह 3 से divide हो रहा है, 4 time, यहाँ फाइंडर लिजल्ट कितना आएगा, minus 15 upon 4, I hope आप आप लोगो को अच्छे सा समझ में आ गया होगा, अब देखो, यहाँ भी, दोनों किसी एक नंबर से divide हो रहे हैं क्या, यह 3 से divide हो रहा है, देखो, यहाँ भी कुछ गलात हो रहा है, 160, 168 करेंगे, minus 250, यहाँ पर 72 है, 3 से divide करेंगे, 7 time होगा, यह सही है बिल्कुल, क्या हाँ गलती कट रहे हैं, यह 3 से divide हो गया था, सही है बिल्कुल, फिर यहाँ पर क्या होगा, 12 को 12 से divide करेंगे, minus 13, यह भी सही है बिल्कुल, minus 45 upon 12, minus 15 upon 4, यह भी बिल्कुल सही है, यहाँ तक, 160 और 6, 60 कितना हो जागा, 220 और 5 हो गया, 225, divide by 72, अब देखो, आगे हो, इस यह कुछ गलत नहीं हो ना, वैसे तो गलती तो नहीं होई है, लेकिन आगे देखो, सोल करते हैं, यह 3 से, और divide हो रहे है, कितने टाइम होगा, यह 8 टाइम हो जाएगा, यह 20, 5 टाइम हो जाएगा, minus 25 upon, 8 आ रहा है इधर तो, और इधर कितना आ रहा है, minus 15 upon 4, ऐसा नहीं आ है, यह पर इन दोनों का LCM भी सही है, इसको इससे डिवाइड करेंगे, तो कितने टाइम होगा, 8 टाइम होगा, सही है यह भी बिल्कुल, हमने कुछ गलत नहीं किया, फिर आंसर गलत कैसे आ रहा है, इन दोनों को 8 करते वक्त भी, यहां देखो, यहां 3 से डिवाइड किया तो 24 आएगा, सही है यह भी, यहां 3 से डिवाइड किया, 75 आएगा, फिर आद 3 से डिवाइड किया, त्वन्टिफाइगा, recruit है यही टाइम होगा, फिर यह क्या है, वाइनस 32 कैसे आ रहा है, यह सही है, माइनस 32, 12 जो टैंट करेंगे, वन टाइम होगा, 1 को 13 से मल्टिप् भी तो करना है भी तो five upon six से क्या करना multiply करना भूल गया अपन तो देखो अब आ जाएगा तब ही मैं सोचू कि यहां पर mistake कुछ ना कुछ नो मिस हो रहा है तो देखो I hope आप समझ पा रहे होंगा है यहां पर छोटी सी मिस्टेक यह थी कि इसको अमने ध्यान नी दिया इससे multiply होगा तो पहले हमने क्यों ब्रेकिट को सोल किया और वही रिजल्ट माल लिया तो यह कितना था माइनस 45 अपॉन 12 मल्टिप्लाइ 5 अपॉन 6 होगा जिसको आगे इन दोनों को सोल करोगे तो देखो यह क्या बन गया था माइनस 15 अपॉन 4 बन गया था अब देखो इधर multiply डिवाइड कुछ हो रहा है तो करो यह 3 से कितने टाइम हो गया 5 टाइम हो 3 से 2 टाइम तो यहां पर देखो minus 5 को 5 से करेंगे तो minus 25 हो गया और 4 को 2 से करेंगे तो 8 देखो left hand side और right hand side में दोनों में equal आ गया तो left hand side और right hand side दोनों equal होगी यह देखो I hope आप समझ पा रहे होंगे यहां पर mistake नहीं हुई थी हमारी हमने गलती क्या किया थी कि इसको multiply करना भूल गये थे तो वो हमने last में सुधार लिया गलती तो इसके साथ यह हमारा क्या हो गया इसका result आगया verify कर दिया हमने कि left hand side और right hand side दोनों equal आ रही हो तो देखो यहां क्या होगा same question है इसको पहले solve करो तो left hand side और right hand side को दोनों को एक साथ solve कर रहूं है यहां क्या होगा देखो bracket solve होगा पहले यह इस वज़े से यहां पर गलती हुई थी कि यह बाद में लिख दिया था हमारी आदत क्या है कि हम आगे ही लिखके solve करते तो वो साथ के साथ लिखते जाते अब यहां पर इसको solve किया तो इसको लिखना भूल गया तो इससे कोई problem नहीं है आप लोगों को समझ में आना चाहिए तो देखो यहां पर bracket में LCM लोगे तो इसका कितना आएगा 18 आएगा 9 और 6 का LCM 18 में 9 से divide करोगे तो 3 time होगा 3 को minus 8 से multiply करोगे तो minus 24 आएगा देखो plus minus क्या हो जाएगा minus हो जाएगा इस 18 में 6 से divide करोगे तो 3 time होगा 3 को 7 से multiply करोगे तो 21 आएगा और right hand side में दोनों के अंदर multiply करना पड़ेगा तो देखो कुछ divide वगेरा हो रहा है तो हम कर लेते हैं यह इससे हो रहा है कि है यह देखो किसी से भी नहीं हो रहा है तो यह इन दोनों को multiply करना है minus minus plus हो जाएगा 16 को 8 time करना है तो जब 16 को 8 time multiply करोगे तो कितना आएगा I think 132 आएगा और नीचे कितना आजाएगा 63 बीच में plus है तो plus फिर यहाँ देखो कुछ divide हो रहा है कि देखो यह 7 से 7 divide हो गया यह 2 से 3 time हो गया और यहाँ 2 से 8 time divide हो गया अब उपर क्या होगा देखो यह 1 1 time हो था 7 से 7 minus 8 हो minus 1 बच गया इसको multiply करेंगे तो 8 हो जाएगा और यहाँ पर 3 बन जा minus का 45 upon 18 हो गया अब इसमें देखो कुछ subtract वगेरा यह multiply वगेरा हो रहा है तो मतलब divide वगेरा हो रहा है तो यह 8 time divide होगा 2 से और यह 9 time हो गया फिर यह क्या होगा 3 से 15 time होगा यह 3 से 3 time होगा तब उपर देखो minus minus का plus हो जाएगा 15 8 जा 120 हो गया और नीचे 73 जा 21 हो गया अब यहां भी 8 करके देख लेते हैं तो यहां कितना आता है LCM आएगा 63 आएगा 63 में 63 से divide करेंगे तो 1 time होगा और 1 को 132 से multiply करेंगे तो 132 आएगा बीच में plus है तो plus इस 3 से इसको divide करेंगे 21 time होगा 21 को 8 से multiply करेंगे तो 8 1 6 आएगा I hope आप यह अच्छे सा समझ पाने होगे अब इसको हमें आगे क्या करना पहले 8 कर लेना तो यह कितना हो जाएगा 0 9 और यह फिर से 0 फिर 1 आएगा केरी तो 3 और divide by 6 3 1 अब यहां पे देखो 3 से divide हो रहे है यहां कुछ गलत कर दिया कि हमने देख लो एक बार यह 132 नहीं होगा यह यहां देखो फिर मिस्टेक होगी छोटी सी 128 आएगा यह 132 नहीं 128 आएगा 16 एड जा 128 आएगा तो यहां क्या होगा अब एडिशन करना है तो 128 यह नहीं 4 माइनस कर दोगे मतलब हमें 8 और 8 16 हो गया 162 कितना हो गया 8 और 1 9 और 11 9 12 हो जाएगा में ठीक है आप समझ पारे होंगे अब यहां पर क्या करना हुआ कर दिवाइड हो रहा है तो डिवाइड करना है को दोनों किसी सेम नंबर से डिवाइड हो रहे हैं तो देखो उपार नीचे अगर आप करोगे तो यहां कुछ गलत तो नहीं किया ना फिर से हमने 128 बिल्कुल सही है 63 बिल्कुल सही है फिर यहां से हम इसको डिवाइड करेंगे तो कितने टाइम होगा 21 टाइम होगा 21 को 8 से मल्टिप्लाइ करेंगे तो कितना आएगा 21 मल्टिप्लाइड 8 8 और यहां 61 60 सही है बिल्कुल 8 और 8 कितना हो गया हाँ सही है हम सही कर रहे है बिल्कुल देखो आगे बढ़ते इसको क्या करो 3 से डिवाइड करो 21 टाइम होगा इसको 3 से डिवाइड करोगे तो यह हो रहा है क्या 3 से डिवाइड I think नहीं हो रहा है 3 से डिवाइड यह देखो और आगे डिवाइड हो सकता है क्या इसको पहले कर लेते यह 3 से 30 टाइम होगा यह 7 टाइम होगा अब यहां देखो तो यह direct 9 से divide हो रहा है क्या 15 to 17 हो रहा है ऐसे क्छ से हो रहा है कुछ गलत नहीं किया फिर भी गलती किसे हो रही है प्लस मैंने तो गलती नहीं किया नहीं इसको इसने किया देखो एक बार वापस मैं vontade करता हूँ यहां देखो फिर वही छोटी से मिस्टेक कर दिया हमने तो देखो यहां कुछ मिस्टेक हो यह 18 है 18 को हम क्या करेंगे 9 से डिवाइड करेंगे 2 टाइम होगा 2 को 8 से मल्टिप्लाई करना है तो यह 3 टाइम नहीं होगा यह 16 आएगा इन दोनों को 8 करोगे तो माइनस का 37 आएगा यह बार-बार गलती हो रही है हो सकता है कि थोड़ा सा हमारे को इतना ध्यान नहीं दे रहे इस वज़े से चलो कोई बात नहीं हमने गलती सुदा लिए यही सबसे बड़ी बात है ठीक है और यह यहां पर आप नाइन टाइम मल्टिप्लाई होगा अब उपर नीचे कुछ भी नहीं हो रहा तो इसको इससे मल्टिप्लाई करो माइनस है यह भी माइनस का है दोनों को एड करोगे मल्टिप्लाई करोगे तो 867 जा 56 केरी कितना आया 5 आएगा हमने उनको अच्छे से सुदार लिया है इनको आप अच्छे से नोट कर लीजिए इसके साथ हमारा आज का लेक्चर खतम होता है नेक्स लेक्चर में हम लोग आगे के दो बागी के केसंस बचके उनके सोलिशन्स देखने वाले अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ सेयर कीजिए और चेनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए तब तक के लिए थेंक्यू